ने रोजगार पर दावा किया है कि पिछले सत्रह महीने में केंद्र सरकार ने जितनी सरकारी नौकरियां दी, उससे ज्यादा नौकरी हमने बिहार में दी है। केंद्र सरकार ने किसानों की समस्या पर ध्यान नहीं दिया और न ही रोजगार पर ध्यान दिया। 40 से उनचालीस सीटें इन्हें मिली, लेकिन पिछले पाँच साल में इनको सांसदों ने अपने क्षेत्र के कौन सा काम किया और कितना विकास। नमस्कार, मैं अनुराधा और आप देख रहे हैं BIGNEWS9। पूर्व डिप्टी सीएम और नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav रविवार शाम को मुंबई रवाना हो गए। इससे पहले मीडिया से बातचीत करते हुए Tejashwi Yadav ने NDA सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने दावा किया है कि बिहार इस बार चौंकाने वाला रिजल्ट देगा। हम लोग बहुत ही कॉन्फिडेंट हैं, हम लोगों की पूरी, पूरी तैयारी है, जनता ने भी तय कर लिया है। बिहार ने हमेशा देश को दिया है और दशा दिखाया है। मुख्यमंत्री Nitish kumar भले ही NDA में चले गए हों, लेकिन बिहार की जनता वहीं खड़ी है। बिहार के लोगों के अंदर करंट है। सत्रह साल बनाम सत्रह महीने की बात दोहराते हुए Tejashwi Yadav ने कहा कि केंद्र सरकार ने पिछले दस साल में बिहार के लिए क्या-क्या किया। बिहार को न विशेष राज्य का दर्जा मिला। हम लोगों की पुरानी मांग रही है और हम लोगों ने पचहत्तर फीसदी आरक्षण सीमा बढ़ाई, इसे शेड्यूल नौ अनुसूची में शामिल नहीं किया गया। Tejashwi Yadav ने Cm Nitish Kumar पर तंज कसते हुए कहा कि भाजपा के साथ जाने के बाद Cm Nitish Kumar कुछ बोल नहीं पा रहे हैं। हालांकि वह हमारे अभिभावक हैं, हम उनकी मजबूरियां समझ रहे हैं, लेकिन जो काम हम लोगों ने किया और जिसका समर्थन सभी ने किया, उस आरक्षण को शेड्यूल नौ में तो लागू करवाना चाहिए। उसे पर तो कोई चर्चा यह लोग नहीं कर रहे हैं। Tejashwi Yadav ने रोजगार पर दावा किया है कि पिछले सत्रह महीने में केंद्र सरकार ने जितनी सरकारी नौकरियां दी, उससे ज्यादा नौकरी हमने बिहार में दी है। केंद्र सरकार ने किसानों की समस्या पर ध्यान नहीं दिया और न ही रोजगार पर ध्यान दिया। चालीस से उनचालीस सीटें इन्हें मिली, लेकिन पिछले पाँच साल में इनको सांसदों ने अपने क्षेत्र के कौन सा काम किया और कितना विकास किया, यह बताएं। हम लोगों ने इन्वेस्टर्स मीट में पचास हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट बिहार में करवाया। लालू जी ने बिहार में स्पेशल स्टेशन हॉल्ट, कई ट्रेनों की सौगात दी। मोदी सरकार को जनता को जवाब देना पड़ेगा। वहीं पेपर लीक पर सवाल खड़ा करते हुए Tejashwi Yadav ने कहा कि सत्रह माह में पेपर लीक हुआ था क्या?
इसे ही कहते हैं असली माफिया राज। सत्तर दिनों के अंदर महागठबंधन सरकार ने नियुक्ति पत्र बांटा, एक भी पेपर लीक हुआ तो क्या आप बताओगे? भाजपा का जहां जहां राज है वहां वहां ऐसा हो रहा। यूपी, एमपी और अब बिहार में पेपर लीक की बात सामने आ रहे। अब तो एडमिट कार्ड के पीछे उत्तर लिखकर लोग लेकर जा रहे हैं। मुंबई जाने के सवाल पर Tejashwi Yadav ने कहा कि राहुल गांधी ने हम लोगों को मुंबई के लिए निमंत्रण दिया है, इसलिए हम वहां जा रहे हैं। ऐसी ही तमाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहें BIG NEWS9 के साथ।